पश्चिमी हिमाले क्शेत्र और उत्तर पश्चिम भारत के आसपास के मैदानी इलाकों में 31 मार्ज तक गरज के साथ हल्की से मध्यमस्तर की बारिश की संभावना है 29 और 30 मार्ज को इसमें तेजी देखी जाएगी वही पूर्वोत्तर भारत में 30 मार्ज से एक अप्रेल के बीच आंधी तुफान के साथ तेज बारिश होने की संभावना जताई जा रही है आएमडी के मुताबिक पश्चीमी राजस्थान और उससे सटे इलाकों में पश्चीमी विक्षोम सक्रिय है 29 मार्ज को एक जाता पश्चीम विक्षोम यानि वेस्टन डिस्टर्बेंस की स्थीती बन रही है जिसके पश्चीमी हिमालेक शेत्र को प्रभावित करने की संभावना है इसके चलते हिमालेक शेत्रों में के अलावा 27 और 31 मार्ज तक पंजाब हर्याना में अलग-अलग स्थानों पर गरच के साथ बारिश होगी वही 29 और 30 मार्ज को पश्चीमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान और 29 से 31 मार्ज तक पूर्वी उत्तर प्रदेश में गरच के साथ बारिश होने की भी संभावना है